नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study with Aim में। तो देखिए, आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आया हूं। उत्तराखंड के लोक सेवा आयोग के द्वारा आपका पटवारी लेखपाल पदों पे विज्ञापन जारी कर दिया गया है। और देखिए, आज की इस वीडियो पे मैं आप सभी को पटवारी का फॉर्म आपको किस तरीके से भरना है स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। फॉर्म स्टार्ट करने से पहले दो चीज़ें आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि आपके फॉर्म में किसी भी प्रकार की गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इस बार ये जो इस परीक्षा का आयोजन है उत्तराखंड का लोक सेवा आयोग करा रहा है, तो आयोग ने पूरा लिखित रूप में दे दिया है कि आपके द्वारा अगर फॉर्म में त्रुटि होती है तो उसके स्वयं के जिम्मेदार आप खुद ही रहेंगे, उस त्रुटि की जिम्मेदारी आपकी ही रहेगी। तो इस बार आपको कोई भी किसी भी प्रकार की त्रुटि नहीं करनी है। पिछले बार उत्तराखंड का अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा आपका जब परीक्षा कंडक्ट कराई जाती थी उससे 10 से 15 दिन पहले करेक्शन का ऑप्शन दिया जाता था, लेकिन इस बार ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो आप सभी लोग अपना जो फॉर्म है उसको बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही सावधानी पूर्वक आप उसको फिलअप करिएगा, ठीक है। तो फिलहाल आज की इस वीडियो पे बढ़ते हैं। तो देखिए, सबसे पहले आप सभी लोगों लोगों को अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पे जो आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट है P S C dot U K dot G O V dot in, आपको इस पर एंटर हो लेना है। जैसे आप इस पर एंटर होंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा, U S T T P S P S C dot U K dot G O V dot in, आपको इसी पे क्लिक करना है क्योंकि आपका फॉर्म इसी पे मिलेगा, ठीक है। साथ ही साथ देखिए, आपका यहाँ पे जो पहला ही ऑप्शन खुल जाएगा, ये आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है उत्तराखंड के लोक सेवा आयोग की। आपको ये जो पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। Revenue sub inspector patwari Lekhpal examination 2022, आपको इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप चाहें तो अगर आपको इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो ये पीडीएफ वाले साइन पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। सिलेबस के लिए इसके नीचे पीडीएफ वाला जो साइन बना है इस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, आप यहाँ पे जो क्लिक here का ऑप्शन आ रहा है, आपको अप्लाई करने के लिए क्लिक here पे आपको क्लिक करना होगा। तो उसके बाद आपका एक जो नया इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा online application for revenue sub inspector patwari Lekhpal examination 2022। आपका देखिए इसकी जो एंड एग्जाम आपको ऑनलाइन अप्लाई इसको 4 नवंबर 2022 तक करना है। आपको अप्लाई करने के लिए क्लिक here to apply पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे अप्लाई कर लेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा। आपको कुछ इसमें इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं कि आपको कैसे फॉर्म फिलअप करना है, किन किन स्टेपों से फिलअप करना है। इसमें टोटली छः स्टेप दिए गए हैं। देखिए, फॉर्म भरने से पहले आपको देखिए अप्लाई now पे क्लिक कर लेना। फॉर्म भरने से पहले एक छोटी सी जानकारी, आप ही जो भी फॉर्म फिलअप करेंगे बहुत ही सावधानी पूर्वक फिलअप करेंगे। यदि आपको पटवारी लेखपाल भर्ती से संबंधित कोई भी डाउट है तो ऊपर आई बटन दिख रहा होगा, तो उस आई बटन पर क्लिक करके अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। हमारे द्वारा पूरी पीडीएफ की कटिंग कर करके आपको पूरे डाउट्स क्लियर कराए गए हैं। आई बटन पर क्लिक करके आप अपने सारे डाउट्स वहाँ पे क्लिक कर क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए आपका जो फॉर्म ओपन हो चुका है, उस इस फॉर्म को ओपन होने के बाद देखिए सबसे पहले आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे देखिए सबसे पहली बात जो राजस्व उपनिरीक्षक पटवारी लेखपाल है ये ऑटोमेटिकली होगा, अलग अलग पदों के लिए अलग अलग आवेदन नहीं करना है। सबसे पहली बात आप आप अपना आप अपना जो नाम है उसको यहाँ पे टाइप कर देंगे। मैं जिस अभ्यर्थी का यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर रहा हूँ मैं उसका नाम यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे इनके फादर नेम डाल देता हूँ मैं। अगला जो है आपका पिता या पति का नाम। उसके बाद देखिए यहाँ पे माता का नाम पूछ रहा है, माता का नाम डाल देते हैं। उसके बाद देखिए आप इसको एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा कि आपका नाम की स्पेलिंग सही है या आपके जो फादर नेम है वो स्पेलिंग सही है और आपकी माता का नाम क्या है वो सही है या नहीं है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से फिलअप कर ली कर लेनी है। उसके बाद देखिए इसमें लिखा है क्या आपके द्वारा पूर्व में यूके ट्रिपल एस सी द्वारा प्रकाशित जो यूके ट्रिपल एस सी ने निकाला था पहले इसका विज्ञापन, तो आपने उसमें आवेदन किया है या नहीं किया है। अगर आपने आवेदन किया है तो यस करना है और आपको यूके ट्रिपल एस सी यानी कि अगर उसमें आपने जो आपका फॉर्म फिलअप किया गया होगा यूके ट्रिपल एस सी में उसका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे एंटर करना है। अगर आपने नहीं किया है तो यहाँ पे आप सिंपली नो कर लेंगे अगर न्यू कैंडिडेट हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे अपनी जन्म तिथि फिलअप कर लेनी है, ठीक है। उसके बाद आपकी देखिए एक जुलाई 2022 को आपकी क्या जन्म तिथि आ रही है वो यहाँ पे आपको आ जाएगी। उसके बाद देखिए आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है कि आप मेल हैं या फीमेल हैं। उसके बाद आप मैरिड हैं या अनमेरिड, आपको ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लिक कर लेनी है। उसके बाद देखिए नीचे आपका नेशनलिटी आ रही है, राष्ट्रीयता क्या है आपकी, तो यहाँ पे मैं भारतीय सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पे कुछ चीज़ें पूछी जा रही हैं, एक बार इसको देख लेते हैं। क्या आपका नाम उत्तराखंड राज्य में स्थित किसी भी जिला सेवा या सेवा योजन कार्यालय में पंजीकृत है? अगर है तो यस। तो उसके बाद आपको यहाँ पे उस जो आपकी सेवा योजन कार्यालय की पंजीकृत संख्या है उसको डाल देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका कार्यालय कौन सा है वो आपको डाल देना है यहाँ पे। उसके बाद आपके पंजीकरण की तिथि कब थी, तो आपको ये तिथि डालनी है। और आपके पंजीकरण मान्य कब तक है आपको ये भी आपको यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद नीचे एक अलग ऑप्शन दिख रहा है कि क्या आप किसी नौकरी में कार्यरत हैं, अगर हैं तो यस करना है, नहीं तो नो करना है। अगर आप यस करेंगे तो आपसे यहाँ पे एनओसी मांगेगा, आप किस संगठन में काम कर रहे हैं, सारी चीज़ें आपसे पूछेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे नो टाइप कर, नो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद देखिए क्या आपने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य से स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण करी है, तो यस कर लेना है। क्या आप या आपके पति या फिर पत्नी या आपके माता पिता उत्तराखंड राज्य में सैनिक अर्धसैनिक बलों में नियमित कर्मचारी हैं? हाँ अगर हैं तो यस, नहीं तो नो आपको इसमें सबमिट कर लेना है। उसके बाद देखिए आपका, क्या आप या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता राजकीय अर्ध सरकारी संगठन में नियमित कर्मचारी हैं जो उत्तराखंड राज्य में नियमित रूप से सेवा कर रहे हैं और जिनकी सेवाओं को उत्तराखंड राज्य से बाहर स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। अगर आपके मम्मी पापा गवर्नमेंट जॉब में हैं तो यस करना है, नहीं तो नो कर लेना है। उसके बाद देखिए आपका, क्या आप या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता केंद्र सरकार अगर गवर्नमेंट सेंटर में है तो आपको यस करना है या तो नो करना है, ठीक है। अगर नहीं है तो नो कर देना है। उसके बाद अगला ऑप्शन है आपका यहाँ पे, क्या आप उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं? अगर स्थायी निवासी हैं तो यस करना है, जो शिक्षा के उद्देश्य से उत्तराखंड के बाहर रहे हैं तो अगर अगर आप इसको फुलफिल करते हैं तो यस करना है, वरना नो कर देना है। उसके बाद देखिए क्या आपके पति पत्नी या आपके माता पिता उत्तराखंड के स्थायी निवासी हैं जो आजीविका या शिक्षा के उद्देश्य से उत्तराखंड के बाहर रह रहे हैं। अगर आपको ये जो लाइन है आप पे बैठती है तो यस करिए, वरना नो कर लीजिए। उसके बाद आपसे पूछता है कि आप आपके पास डोमिसाइल है यानी कि स्थायी निवास प्रमाण पत्र है तो है तो यस कर लेना है इसको, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगला चीज़ हुआ आपकी श्रेणी क्या है, आपको अपनी कैटेगरी यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। तो ये जो जिनका मैं भर रहा हूँ एससी कैंडिडेट हैं, तो आपको यहाँ पे एससी कैंडिडेट का पूरा देखना होगा कि यहाँ पे किस अधिकारी ने आपका प्रमाण पत्र जारी किया गया है, प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि क्या थी, ये भी आपको फिलअप करना होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रमाण पत्र संख्या क्या थी, आपको ये भी भरना होगा। उसके बाद देखिए आपका, उसके बाद यहाँ पे आपको जो किस डिस्ट्रिक्ट से आपका स्थायी निवास, सॉरी कैटेगरी कहाँ से बनी है, यानी कि आपका जो जाति प्रमाण पत्र किस जनपद से बना है, इसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। आप इसमें बोला कि आप दिव्यांग हैं तो इसमें आप नो कर लेना है, भूतपूर्व सैनिक हैं तो यस करिए, वरना नो कर दीजिए। क्या स्वतंत्रता सेनानी आश्रित हैं, अगर हैं तो यस करिए, वरना नो कर दीजिए। क्या आप उत्तराखंड राज्य महिला सशक्तिकरण और बाल विभाग के अंतर्गत संचालिका एवं पंजीकृत स्वैच्छिक राजकीय गृहों में रहने वाले अनाथ बच्चे हैं, यस अगर हैं तो यस करिए, वरना नो कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे ईमेल आईडी मांग रहा है और आपका पुष्टि के लिए यहाँ पे आपको ईमेल आईडी यहाँ पे कंफर्मेशन देना होगा, मोबाइल नंबर देना होगा। उसके बाद देखिए आपको इसमें वैलिड मोबाइल नंबर डालना होगा। उसके बाद आपको इसमें यहाँ पर अपना एड्रेस मेंशन कर देना है। उसके बाद आपको अपना यहाँ पे ज़िला सेलेक्ट कर लेना, आपको ज़िला कौन सा इसमें आपको आपको अपना जो ज़िला है उसको फिलअप कर लेना है।
उसके बाद आपका अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे उत्तराखंड। उसका आपका जो पिन कोड है, आपको पिन कोड भी आपको यहाँ पे मेंशन कर लेना है। अगर आपका जो ये आपका वर्तमान पता है, आपके स्थायी पते के पता दोनों एक ही है तो आपको यहाँ पे चेक मार्क लगा देना है और उसके बाद यहाँ पे सारे जो ऊपर आपने भरा है वो आपका नीचे ही डिक्टो यहाँ पे फिलअप हो जाएगा। आप फॉर्म कहाँ से भर रहे हैं आपको ये भी फिलअप करना है कि आपका फॉर्म कहाँ से, किस स्थान से भर रहे हैं। उसके बाद देखिए आपका यहाँ पे पूछा कि पासवर्ड बनाने के लिए पूछा कि आपको यहाँ पे कौन सा पासवर्ड बनाना है, तो मैं ये पासवर्ड बना देता हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको जो ऊपर आपको यहाँ कैप्चा कोड दिख रहा है उसी को नीचे टाइप कर लेना है, जैसा ऊपर लिखा हुआ है उसी तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपसे यहाँ पे कुछ कंफर्मेशन के लिए बोलेगा, I have verified all the details entered by me in the registration form and wish to submit to submit this same. ठीक है, तो आपको ये पहले वाले में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी डिटेल आपके एक बार चेक कर लीजिएगा और इसके बाद आप इसमें सबमिट में क्लिक कर लीजिएगा और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए आपका यहाँ पे बता देगा आपका जो ईमेल आईडी है वो क्या है और यहाँ पे क्लिक here to login पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे जो आपने फ़ोन नंबर डाला था या फिर आपका जो ईमेल आईडी डाली थी उन दोनों में से आपको कोई एक चीज़ डालनी होगी। पासवर्ड आपने जो बनाया था उसी पासवर्ड को आपने यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद आपके सामने जो कैप्चा कोड है उसको ही आपको यहाँ पे डिक्टो आपको एंटर कर लेना है यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा, सारी डिटेल बता रहा होगा आपका। सबसे पहले आपको प्रोसीड टू नेक्स्ट स्टेप में आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद देखिए जैसे हम नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें पूछेगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन भर लेनी है। सबसे पहले टेंथ, फिर ट्वेल्थ। टेंथ कहाँ मैंने हाई स्कूल यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद देखिए हाई स्कूल यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। आपने किस स्टेट से यहाँ पे किया हुआ है हाई स्कूल वो भी आपको फिलअप करना पड़ेगा। इन्होंने उत्तराखंड से किया तो उत्तराखंड में फिलअप कर लेता हूँ। उसी के साथ साथ देखिए यहाँ पे विश्वविद्यालय कौन सा था, आपको यहाँ पे वो भी क्लिक करना सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आपका उस टाइम पे ये बोर्ड कौन सा था। आपका स्टेट बोर्ड है तो आप यहाँ पे नीचे स्टेट बोर्ड भी होगा, यानी कि Uttarakhand board of school education. और आपकी मार्कशीट जारी करने का वर्ष क्या था तो आपको ये भी टाइप करना होगा कि आपने जो टेंथ है वो कब किया, ठीक है। उसके बाद आपके सब्जेक्ट कौन से थे हाई स्कूल सब्जेक्ट यहाँ पे क्लिक कर लेंगे। अंकों का प्रकार किस टाइप से था, मार्क था तो मार्क करेंगे। उसके बाद आपका ये मार्क कितने आपने वहाँ पे आए, आपके कितने मार्क्स आए और अधिकतम कितने अंकों का था वो आपका, वो आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा, ठीक है। उसके बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे परसेंटेज आ जाएगा और आप इसमें ऐड एजुकेशन डिटेल पे क्लिक कर लेंगे। जैसे आप ऐड एजुकेशन पे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे तो आपका यहाँ पे देखिए टेंथ का डाटा यहाँ पे जुड़ जाएगा। उसी के तरीके से आपको यहाँ पे अब नेक्स्ट स्टेप में करना है, हाई स्कूल की जगह आपका इंटरमीडिएट यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा आपको। और उसी के साथ साथ यहाँ पे आपको इंटरमीडिएट ट्वेल्थ इक्विवेलेंट यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। आपने किस आपने किस विश्वविद्यालय या राज्य बोर्ड से क्या आपको यहाँ पे बताना होगा, तो उत्तराखंड से तो उत्तराखंड यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद देखिए आपका यहाँ पे बोर्ड है, आपका कौन सा बोर्ड है और था आपका ट्वेल्थ में, इस Uttarakhand board of school education, तो ये भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। कौन सा वर्ष था आपका ये भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद क्या सब्जेक्ट था, कौन से स्ट्रीम से था आपका, साइंस से, कॉमर्स, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिलअप करनी होंगी, यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। अंकों का प्रकार किस प्रकार का था, मार्क का था। उसके बाद आपने यहाँ पे कि, कितने अंक अर्जित किए ये आपको डालना है, कितने टोटल कितने अंकों का था ये डालना है। और उसके बाद आपको ऐसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे परसेंटेज जुड़ जुड़ जाएगा और ऐड एजुकेशन डिटेल पे आप यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। उसी के तरीके से देखिए आपका अगला जो आएगा इन आपने फिर आपने अपना ग्रेजुएशन सेलेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये जो है ग्रेजुएशन प्रकार की ही आपकी पोस्ट है। उसके बाद आपने देखिए आपने क्या किया है ग्रेजुएशन में, बी ए, बी कॉम या फिर B C A, B S C, जो भी आपने किया है उसको आपको क्लिक कर लेना है। जो जैसे इन्होंने बी ए किया तो मैं बी ए सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ये पूछेगा कि आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से इसको किया हुआ है, तो या फिर कौन से स्टेट से, तो उत्तराखंड स्टेट से किया हुआ है। यूनिवर्सिटी एक बार डाल लेंगे हम इसमें। तो देखिए यूनिवर्सिटी यहाँ पे कुमाऊं यूनिवर्सिटी है इनका, तो मैं इनका फिलअप कर लेता हूँ, कुमाऊं यूनिवर्सिटी। मार्कशीट कब जारी करी गई थी, तो ये वर्ष मैंने डाल दिया है। साथ ही साथ इसका सब्जेक्ट भर लेता हूँ मैं। आपको जो आपके जो मेन जो तीन सब्जेक्ट थे वो आपको यहाँ पे भर लेने हैं। उसके बाद आपका यहाँ पे अंकों का प्रकार, यानी कि आपने के ग्रेड मार्क था या अंक मार्क था, तो उसमें आपने कितने नंबर अर्जित किए ये आपने करना है। और वो तीनों वर्षों में जो ग्रांड टोटल में आपका दिख जाएगा मार्कशीट में, तो वो टोटल कितने नंबर का था ये आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। तो इसमें जो भी होगा परसेंटेज बन के आ जाएगा और ऐड एजुकेशन डिटेल आप इसमें इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये जो ग्रेजुएशन है वो भी आपका यहाँ पे ऐड हो जाएगा। उसके बाद देखिए जैसे आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशंस आपके ऐड हो जाएंगे, सबसे पहले आपको टेंथ करना है, उसका ट्वेल्थ को ऐड करना है, उसके आपको ग्रेजुएशन को ऐड करना है। उसके बाद भी अगर आपने कोई चीज़ें कर रखी हैं तो आपको वो सारी चीज़ें यहाँ पे फिलअप करनी होंगी। उसके बाद आपसे कुछ अधिमानी अर्हताएँ पूछा है क्या क्या आपने प्रादेशिक सेना में दो वर्ष की न्यूनतम अवधि में सेवा करी है, अगर करी है तो यस करिए वरना नो कर दीजिए। इसमें क्या आपके पास एनसीसी बी प्रमाण पत्र है, अगर है तो यस करिए अन्यथा नो कर दीजिए। क्या आपने एनसीसी का सी प्रमाण पत्र प्राप्त किया है तो सही है, नहीं तो नो कर दीजिए। आप किस जिले के अनुसार पदों का विवरण विवरण इसमें है आपका, कौन से डिस्ट्रिक्ट से आप भरना चाहते हैं, तो ये जो है वो अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट से भरना चाहते हैं, इसमें मैंने अल्मोड़ा पे आपका क्लिक कर दिया है। उसके बाद देखिए यहाँ पे पोस्ट प्रेफरेंस पूछ रहा है, तो आप उस पे इस पे क्लिक करके बताना है कि आप कौन से पोस्ट को वरीयता देंगे, पटवारी या लेखपाल। तो इसमें यहाँ पे लेखपाल का कोई भी पद नहीं है, तो इसमें आपको जो एक कोई पद इसमें वरीयता के रूप में आपको इसमें सेलेक्ट करना पड़ेगा। यदि आप कोई दूसरा जनपद इसमें लेते हैं, अगर देखिए अल्मोड़ा जनपद में लेखपाल की एक भी पोस्ट नहीं है तो इसमें इसलिए सिर्फ इसमें एक ही पद की वरीयता छांटने के लिए आपसे लिया गया है। अगर मान लीजिए आप अल्मोड़ा की जगह जहाँ पे लेखपाल के भी पद है उस पर सिलेक्ट कर दे तो आपको पटवारी या लेखपाल में से किसी एक पद पे आपको क्लिक करना होता। आपका देखिए इसमें आपको कुछ अन्य जानकारी भी देनी पड़ेगी कि क्या आप ऊंचाई या छाती के माप में छूट चाहते हैं, अगर चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो नो कर लीजिए। क्या आपके खिलाफ कोई आपराधिक मामला लंबित है, अगर है तो यस, वरना नो कर दीजिए। इसमें क्या यूकेपीएससी या फिर यूपीएससी अन्य राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा चयन से वंचित यानी ब्लैक लिस्ट है, है तो यस, वरना नो कर दीजिए। आपको यहाँ पर कैंडिडेट अपनी आईडी प्रूफ देना होगा, ठीक है। उसके साथ साथ आपको आपको यहाँ पर आईडी नंबर यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि बता रहा है आपको जो आप अपना आपकी तस्वीर है या और वो आपके पासपोर्ट साइज होनी चाहिए, साथ ही साथ हस्ताक्षर भी आपका यहाँ पे 10 से 50 के बी के बीच में होने चाहिए और आपकी जो फ़ोटो है वो 20 से 50 के बी के बीच में होनी चाहिए। आपको यहाँ पे I have read and understood all the above warning carefully पे क्लिक करके कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको फ़ोटो और आपका सिग्नेचर अपलोड करने के लिए कहेगा। तो देखिए सबसे पहले आपको अपना फ़ोटो चूज़ कर लेना है, इसमें चूज़ फाइल में क्लिक करके जो भी आपकी फ़ोटो उसको सिलेक्ट कर लीजिए, साथ ही साथ आपका जो भी सिग्नेचर है उसको भी सिलेक्ट कर लीजिए सिग्नेचर, और उसके बाद यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करके ओके कर लीजिए इसको। तो देखिए आपका यहाँ पे जो फ़ोटो और सिग्नेचर आ जाएगा। उसके बाद आपको इमेज अपलोडेड आर करेक्ट पे क्लिक करके आपका सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर लेना है।
अब देखिए जो आप ये करेंगे तो आपका इसका मतलब आपका ये फॉर्म सबमिटेड हो जाएगा। यहाँ पे ये आपका फॉर्म फिलअप आ गया। एक बार अपना इसमें पूरा अच्छे तरीके से आपका यहाँ पे जो भी डिटेल है उनको अच्छे से देख लीजिएगा ताकि कोई गड़बड़ तो नहीं है, क्योंकि इसमें आप फॉर्म करेक्शन का मौका नहीं मिलेगा आपको। और इसके बाद आप इसको देखिए पूरा अच्छे तरीके से यहाँ पे click here to final submit के लिए, उससे पहले आप यहाँ पे जो कुछ यहाँ पे घोषणाएं हैं उस पर क्लिक कर लीजिएगा। मैं एतद्वार घोषणा करता हूँ या करती हूँ कि मैंने विज्ञापन में वर्णित पात्रता की सभी शर्तें और आवेदन पत्र ऊपर उल्लेखित सूचना सावधानी पूरा पढ़ी है और मुझे वो मान्य है और मुझे ये शर्त पूरा करती हूँ या करता हूँ, ठीक है। अब इसमें यह भी लिखा कि मैं यह घोषणा करती हूँ कि इस आवेदन में दिए गए सारे विवरण सूचनाएं सत्य एवं सही है। मैंने इस विवरण की सूचना में कोई तथ्य छिपाया नहीं है। यदि कोई विवरण सूचना असत्य या गलत पाए जाने पर, तथ्य मेरे द्वारा छिपाए जाने पर पाया जाए तो मेरा अभ्यर्थना निरस्त कर दिया जाए, ठीक है। यदि नियुक्ति किए जाने पर के उपरांत ऐसी स्थिति प्रकाश में आए तो मेरी सेवाएं भी समाप्त कर दी जाएंगी। आपसे ये डिक्लेरेशन लिया जाएंगे। दोनों पे आपको क्लिक करने के बाद इसमें लिखा है कि नोट अंतिम रूप से सबमिट करने से पूर्व ऑनलाइन डेटा जांचें, तत्पश्चात सबमिट करने के बाद आपका डेटा संपादित एडिट नहीं किया जाएगा। पूरा अच्छे तरीके से लिखा हुआ है। उसके बाद आप यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर लीजिएगा तो आपका ये जो फॉर्म है वो फिलअप हो जाएगा। तो देखिए आपका ये फॉर्म फिलअप हो चुका है। आप चाहें तो देखिए जो प्रिंट एप्लीकेशन है उसको ज़रूर अपने पास रख लीजिएगा, क्योंकि देखिए जो ये आपका फॉर्म है आपको जब शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा तो उस टाइम पे आपका ये काम में आएगा, तो आप इसको अच्छे से अपने पास रख लीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोगों को हमारी आज की यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक कर दी कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी लोग हमारे YouTube channel study with aim को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।